हेलो दोस्तो मुझे उमीद है कि आप सभी अच्छी होंगे दोस्तो आज हम जीवन में इतनी रफ्तार से चल रहे हैं कि हमें पता नहीं है कि हम क्या कर रहे हैं और हम कुछ ऐसी चीज़े खोते जा रहे हैं जिनकी बहुत जादा वैल्यू है और जब हमारा टाइम हम वक्त में बहुत जादा आगे निकल जाते हैं तब हमें रेलाइज होता है कि हम क्या खो चुके हैं और फिर हम उन चीज़ों को दोबारा नहीं पा सकते हैं यही चीज मैं आपको एक कहाने के तुरू समझाता हूँ एक बार एक आदमी ओफिस में काम करता था और वो देर रात घर पे ठका हारा घर पे पहुंचता था तो एक दिन जैसे ही वो घर पे पहुंचा उसने दरवाजा खोला तो उसने देखा कि उसका चोटा सा बच्चा उसका इंतजार कर रहा था तो अंदर गुस्ती उसने अपने पापा से पूचा कि क्या मैं आपसे एक कोशन कर सकता हूँ तो उसके पिता ने कहा कि ठीक है आप पूछो क्या पूछने चाहते हो तो बेटा ने कहा कि पापा आप मुझे ही बताए कि आप एक घंटे में कितना कमा लेते हैं तो उसके पाप पिता जी ने कहा कि भई इससे तुम्हारा क्या लेना देना तुम ऐसे बेकार के सवाल क्यों पूछ रहे हो तो पिता ने उसे डाट दिया बच्चे को कि ऐसे कुछ भी पूछते रहते हो तो बेटा बोला कि मैं तो यही जानना चाहता हूँ तो पिता ने गुसे से उसकी तरफ देखा और का कि मैं एक घंटे के सो रुपे कमाता हूँ अब बताओ क्या करना है तो उसके बेटे ने पड़ी मासूमियत से बच्चे क्यूट होते हैं काफी तो उसने सर जुका देखा कि पिता जी क्या आप मुझे पचास रुपे उधार दे सकते हैं तो इतना ही सुनते वो वेक्ती आग बगुला हो गया तो उसने का कि ये फाल्तु के सवाल पूछते रहते हो तो मैं पैसे क्यों चाहिए तुम फिर से जाके वो बेकार के खिलोने खरीदोंगे इधर उधर की चीजे खरीदोंगे और पैसे वेश्ट कर दोंगे तो मतलब उसने ऐसी बच्चे को डाट दिया कि मैं मेहनत करता हूँ और मेहनत से कमा रहा हूँ और तुम ऐसे बेकार चीजों में बरबाद करना चाते हो इने तो यह सुनकर बच्चे के आखों में आसु आ गए और वे अपने कमरे में चला गया तो वेक्ती लब काफी गुसे में था तो दीरे-दीरे टाइम भी था तो उसका गुसा दीरे-दीरे सांत हुआ तो उसने सोचा कि सायद उसके बेटे को सच में जरूरत हो उन पैसो की वो इसलिए पैसे मांग रहा हूँ तो उसे पैसे दे देने चाहिए थे उसने ऐसा सोचा तो फिर अपने बेटे के कमरे में गया उसने पूछा कि वही तुम सो रहे हो जाग रहे हो क्या कर रहे हो तो उसने बोला कि पापा मैं अभी जाग रहा हूँ तो उसकी चुब पिताजी थे उन्होंने का कि साइद मैंने तुम्हें बेकार में डाट दिया मुझे ऐसे नहीं डाटना चाहिए था पर लेकिन मैं दिन भर काम करके ठका हुआ था तो इस वज़े से मुझे जल्दी गुसा आगा इसलिए मैंने डाट दिया तो उसने अपनी जेब में हाथ डाला और पचास रुपे निकाले और अपने बेटे को दे दिये यह रही तुमारे पचास रुपे रख लो तो उसने कहा थेंक्यू बेटा बड़ी खुशी के साथ पैसे लेते अपनी अलमारी में गया और उसने वहां से अपनी गुलक निकाली और उसमें से सिक्के निकालने लगा तो दीरे दीरे गिनने लगा तो उस आदमी को फिर से गुस्सा आ गया उसने बोला जब तुम्हारे पास पैसे थे तो तुमने मुझसे क्यों पैसे मागए क्योंकि तुम्हारे पास पैसे थे तो मुझसे क्यों मांग रहे हो तो उसने कहा कि पापा मेरे पास पैसे थे पर लेकिन पूरे नहीं थी अब मेरे पास पूरे पैसे हो चुके हैं इन 50 रुपे को मिलाकर अब मेरे पास पूरे 100 रुपे हैं तो उसने बड़ी महासुविमत के साथ वे 100 रुपे अपने पिताई को दीये उनसे बोला कि आप आप 100 रुपे एक घंटे में कमाते हैं, तो यह रहे 100 रुपे मैं आपका एक घंटा खरेदना चाहता हूं, तो यह पैसे लीजे और रख लीजे और कल आपको घर पे एक घंटा पहले आना है, तो दोस्तों क्या आप समझें, मैं आपको क्या समझाना चाहता हूं, कि हम जीवन ज़्यादा जरूरी है, हम उन चीजों पर ध्याने नहीं रख पारें, और उन्हें हम खोते जा रहे हैं और एक वक्त ऐसे आएगा कि जब वो चीजे दूसरी रास्ते पर होगी और हम दूसरी रास्ते पर, और हम उन तक नहीं पहुँच पाने के, क्योंकि दूनों के रास्ते अलग-अलग हो चुके होंगे तो इस जीवन की भागदोर में, अपने माबाप बच्चो या फिर अपने दोस्तो या फिर जीवन साथी के लिए मतलब थोड़ा टाइम निकालिए और उनकी एक वैल्यू समझे और उन्हें अपनी लाइफ में थोड़ी इंपोटेंस देजे कि वो भी आपकी जीवन में इतना ही महतर रखते हैं जितना की आपका काम तो कभी काम से छुटी लेजे फैमिली के साथ बाहर जाए लंच कीजे, टीनर कीजे या फिर कहीं गूमने जाए तो मतलब आपको थोड़ा टाइम निकालना होगा हर चीज के लिए क्योंकि आपकी जीवन का ये बहुत महत पूनिसा है जो जब समय बीच जाएगा आपको तब इस चीज की वैल्यू पता लगेगी अभी आपको इस चीज की वैल्यू नहीं पता लगनेगी तो दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक जरूर कीजेगा और अगर आप हमाईल चैनल पे नए हैं तो सबस्क्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलेगा और अगर आप चाते हैं कि ये वीडियो किसे और के काम भी है तो आप इसे सेर भी कर सकते हैं थैंक्यू